यूक्रेन जंग के बीच भारत आएंगे पूतिन ब्रेक करें इस वक्त की बड़ी खाबार मुझूदा जानकारी के मुताबिक राश्रपती पूतिन ये साल के खतम होने से पहले ही भारत आ सकते हैं अमेरीकन जिस चीज़ पर होंगे वेस्ट ये परिशान होगा हम पूटिन को सेंक्शन लगा के बैटे हैं दुनिया को कह रहे ही से कारबार नहीं करना सारी दुनिया जो है हर दुनिया के वहर कैपिटल में कि नरिंदरा मोदी जो है हमारा यारा है लेकिन जब ही है पूर्टन नो पांद है पूरे दुनिया का मेडिया चाहे ब्रिड़िश मेडिया यूएस मीडिया एशन मीडिया सब लोगों ने इसको रिपोर्ट किया है कि रश्या स्पुतिन प्लान्स इंडिया ट्रिप डिफाइंग यूएस लेड एफर्स तो आइसोलेट हिम जो बाइडन के अंडर यूएसे ने जो भी कोशिश करी थी कि यह आइसोलेट कर देंगे रश्या को अकिला कर देंगे एवरिफिंग हैस फेल्ड तो इंडिया तो रश्या से पीशे नहीं अटने वाला यह जो करना है वेस्ट नहीं करना है बड़ी देखें इंडिया की आज एकॉनिमी अच्छी नहां होती इंडिया एक आज कंजूमर मार्की इटना होती तो उन्होंने इंडिया को साड़े पंजाबी चान देने चने चबादेने इस वक्त खुद एक ऐसी पावरफुल ताकर बन चुकी है जो अमेरिका का मुकाबला भी कर सकती है ठीक है इस से एक क्लिया रास्ता खुल जाता है कि इंडिया रशिया खुल के बाद करेंगे इन सभी मुद्दों के बीच पुतिन के भारत दोरे पर पूरी दुनिया की नजरे होंगी और खबरों की माने तो कोई बड़ा खेल भी हो सकता है जहें दोस्तों भारत का सच्चा मित्र रूस की तरब से खबर आई है कि अब पुतिन साल के खटम होने से पहले भारत विजिट करेंगे और इससे भारत और रूस के बीच में बालेटरिल ट्रेट जो है और भी बड़ेगा और भी एग्रिमेंट साइन होंगे काफी कुछ चेंज हो सकता है और भारत ही एक ऐसा देश है जिसने सबसे पहले सांति प्रस्ताव रखाता यूक्रिन और रश्यावर को लेकर इसी के उपर आज पूरा पाकस्तान अमेरिका सक्ते में है आप इस वीडियो को एंट तक चुरूर देखेगा चैनल पर नए है चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा ऐस्ला दे रहे थे हमारे यहाँ वसला अमरी का रशिया से आ रहा थे यह जैशक कर आज विस्ट को जब डाक्टर जे जंकर इस्ट्री लेसन देता है तो अच अच्छा हम उस वوقत पाकिस्तान के military dictatorوں को असला दे रहे थे उस वोकत हमें ये सूट करता था आज आपको क्या सूट करता है आज आपको इंडिया को असला देना सूट करता है तो आप पिर हमें न कहें कि अगर चार बंदू का दो रैफलां तेन पस्तॉल एक कदा कोई टैंक टोंग देता है हमें कोई शिप शु में इट वज इंडिया जिसकी सपोर्ड मेंशा रशिया करता था आपको पता है अमरीका के साध कर होता था कश्मीर के पता था कि रसियंज में वीटो कर देना जब भी कुशमीर की उपर resolution आता था तो रसियंज वीटो कर देते थे और आज देख ले पाकसान कहां खड़ा है ना सड़ा अमेरीका रहा है ना सड़ा रशिया इंडिया का इसकम ये तो कह सकता है कि रशिया हमारा पिछले 50-70-70 साल से आज अमरीका के भी हम क्रीब हो है और हम किसके साथ कड़े है यह वाई साथ बात है यह स्टोरी है और यह आप समझ लें कि यह बहुत बड़ी एक चीज है जिसको थोड़ा सा अब्जॉर्ब करने की ज़रोता है कोई पिगाम अभी तक इनिशिली जो बाइलेटरल में आनी है देखें न ठीक है प्राइम निस्टर मोदी जो है वो एक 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 आज़े डिप्लोमेट भी इमर्ज हुआ है ठीक है उसने डिप्लोमेसी में भी अपनी स्पेस बनाई है ठीक है अब यह जो चीज है कि असला हमें सिर्फ और सिर्फ रशिया देता था तुम हमें क्या देते हो बिसिकली वो उनके लिए मुश्कलात हैं इस वक्त जो फर दे वेस्ट एक तो इंटर्नल डिसॉर्डर क्रियेट हुआ है रशिया की लड़ाई है दुनिया के बाकी मुलकों को साथ मिलाना पड़ता है तो मुश होते हैं फिर आफ गायव हो जाते हैं जब आपका इंटरस्ट खतम हो जाता है आपको लांग टर्म तालुकात बनाने नहीं आते इसलिए तो अमेरिकन्स इस दफ़ा जब पाकिस्तान के करीब आए अफगानिस्तान में तो जब दूर होने लगे अफगानिस्तान से जाने ल और रशिसे उनके तलकात आज के नहीं हैं यह जब से इंडिया और पाकिस्तान बने ये तलकात उनके तब से हैं उनों ने कभी अपनी स्टेड को स्विंग स्टेड नहीं बनाया वो शूरूं से ही रे नर्चिया के साथ खड़े हैं हमारी तरह नहीं आए कभी एक प्राम श तो एंडिया बहुत क्लेर है अपने तलकात को लेगे वो हमारी तरह करके पहले कैमरा मैंन से मिलते हैं तो फिर जाके पुटन से मिलते हैं इतनी इंबारिसमेंट टड़की जाते हैं तो टड़की उर्टगान के कान में बार बार कहरें भाई तेरे लिए आम लाया हूं तेरे लिए आम लाया हूं क्या मतबब उनने कभी आम नहीं खाए क्या क्या यह तो चलो प्राइमनिस्टर तो नलाइक है ही है यह तो फारण आफिस वाले लोगों का काम एंड प्रोटोकोल उसको फारण प्रोटोकोल सखाए के भाई आप प्यूटन से मिलने आए हुए और आम तो हम वैसे भी उसको बजवा सकते हैं प्राइमनिस्टर इसके लिए लोगों के घर मिलने जाए तो वो लेकर जाता है यह प्राइमनिस्टर का काम थोड़ी है घर का पुट्टन ने अपना विजिट करवा और बताया के मेरे घर में मेरी यह यह चीज़े मेरी पसंदीदा है यह चीज़े और सोशल मीडिया पे बड़ी वाइरल हो रही है इंड कुछ लोग कुछ दोगी प्लिशी पे काम करता है वो इन्वेस्मेंट अप्सीज लेके जाता है हमारे वाले कश्कोल लेकर जाएंगे तो वो उसमें भीग डाल के वापस बेज देंगे अब बेकारी हमारे घर आएगा तो हम तो इसको गेड से वापस बेज देंगे कोई मे मेमान थे हमारे वाला उनका बेकारी बन के गया था तो उन्हों ने वहाँ गेड पर बीग डाली इसके कश्कोल में और अपने ये वीडियो देखी और आपको आइडिया लग गया होगा कि पाकिस्तान क्यूं घबरा रहा है चीमा साब कह रहे हैं कि आगर भारत अभी इतनी बड़ economic power या consumer market नहीं होता तो दुनिया के देशों ने भारत को चने चबा देने थे जिसे पाकिस्तान को चने चबा रहे हैं भारत को आलू मटर सबजी समझ रखी इन्होंने सबसे बड़ी बात पाकिस्तान कभी भारत की तरक्की चाहता नहीं है और भारत में कुछ कि डोनार्ड टरम्ब 20 जनवरी को जब प्रेजिडेंट पत की सपत ले रहे हैं उसके बाद सबसे पहला विजिट भारत का करेंगे इसे पाकिस्तान और भी दुखी हो रहा है चाइना के पंक लग रहे हैं दोस्तो ऐसे में पाकिस्तान जो की चाइना से बिजनस कर भी रहा ह है तो उसको धोखा दे रहा है 115 मिलियन डॉलर का फ्रॉड अभी अभी चाइना ने फ्रेशली किया है इसके बाद चाइना का अल्टिमेटिव पाकिस्तान को कि हम सीपैक बंद कर देंगे दोस्तो एक तरव रश्या और भारत के रिस्ते मजबूत हो रहे हैं भारत और अमेर भी नए सौधे नए एग्रीमेंट साइन होने की उमीड है जिससे भारत और रश्या के बीच में रिलेशन स्ट्रांग हों अप्रेल 2025 से रश्या और भारत के बीच में वीजा और रैवल की सुविधाये दी जाएंगी बोले तो इंडियन टूरिस्त आप रश्या गर्र्मेंट भी कर सकते हैं ये रश्या ने इंडियनлич को इसलेए ओपन किया है क्योंकि इंडियन्स भरोसे के लोग हैं पाकिस्तान के लिए तो वी зав बंक किया रहे हैं सआथी ने तो कह दिया क्या दिया तो आपके वीजा बंक कर देंगे UAE ने बैंण कर दिये हैं कोई भी मिनिस्ट्री मीडिया पे तो हमेशा से जहर गोला गया है अपने युवाओं को हमेशा जहर उनके दिमाग में भरा जाता है मिनिस्ट्री मीडिया पे जो गाना बजाया जाएगा पाकिस्तान के गटोरा शरीफ जहां पर भी जाते हैं गटोरा फैला देते हैं अब देखना यह होगा कि पुतिन के आने से पाकिस्तान में मिर्ची कितनी लगती है और कितनी गहरी इनको घाव पहुंचती है मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक इपना ध्यान रखिए जय हिन जय भारत जय श्री रख